Hello friends, welcome back to my channel. Friends, मैं हूं डॉक्टर सोनिया सिंह और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel master the creative king. Friends, जैसा कि आप सब जानते हैं कि निष्ठा प्रशिक्षण स्टार्ट हो चुके हैं और ये निष्ठा प्रशिक्षण 15 जनवरी तक कंप्लीट करने हैं। इसमें छः मॉड्यूल्स हम कंप्लीट कर चुके हैं और सातवें, आठवें और नौवें मॉड्यूल का लिंक भी हमें मिल चुका है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि निष्ठा प्रशिक्षण में कौन कौन सी गलतियां हैं जो टीचर्स कर रहे हैं और क्या-क्या सावधानियां हैं जो सभी टीचर्स को रखनी है, जिससे कि आप अपने निष्ठा प्रशिक्षण को सावधानी से कंप्लीट कर सकें। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको इस तरह की वीडियोज़ के लिंक सबसे पहले मिल सके। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि कौन-कौन सी सावधानियाँ हैं जो आपको निष्ठा प्रशिक्षण के समय रखनी है। फ्रेंड्स, जब हम कोई भी मॉड्यूल की ट्रेनिंग करना स्टार्ट करते हैं, मॉड्यूल का लिंक मिलने के बाद हम उस लिंक को ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमारे पास जो जो भी उसके पॉइंट्स आते हैं हम उन्हें ओपन करते हैं और उसके बाद हम उसे जल्दी ही स्किप करके अगले स्टेप पर चले जाते हैं। तो अब अगर हमारा चार पाँच पेज का एक लिंक है तो हम देखेंगे कि उसमें कितना टाइम लगना चाहिए। कई बार हम जल्दी स्किप करते हैं तो टाइम 20 या 25 सेकंड के बाद हमारा वो पॉइंट कंप्लीट हो जाता है। तो अगर इतना बड़ा कंटेंट है फ्रेंड्स, आप ही देखिए कि कंटेंट इतना बड़ा है पाँच छः पेज का, तो क्या वो 20-25 सेकंड में कंप्लीट हो सकता है? बिल्कुल नहीं। तो इसी तरह की हमें ये सावधानी बरतनी है कि हमें ये देखना है कि हमारा कंटेंट कितना बड़ा है और इतना बड़ा कंटेंट मिनिमम कितने टाइम में हम पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें ऐसी गलती नहीं करनी है कि हमें उसे जल्दी ही स्किप कर दें, क्योंकि अगर आप इस तरह की गलती कर रहे हैं तो एनसीईआरटी से आपके पास कभी भी कॉल आ सकता है कि आपने इतना लंबा कंटेंट इतने कम समय में कैसे कंप्लीट कर लिया। और आपसे ये भी पूछा जा सकता है फ्रेंड्स कि आपने इस ट्रेनिंग से क्या सीखा। तो उस समय आप बहुत ही मुश्किल में पड़ जाओगे, क्योंकि बताना बहुत ही इम्पॉसिबल है कि जब हमने किसी कंटेंट को रीड ही नहीं किया तो हम क्या बता पाएंगे कि ट्रेनिंग में हमें क्या बताया गया है। ऐसे कुछ टीचर्स हैं जिनकी संख्या छः सात परसेंट बताई जा रही है जो इस तरह की गलतियां कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ कि आपका नाम उस छः सात परसेंट की लिस्ट में बिल्कुल ना आए। फ्रेंड्स, कई बार हम क्या करते हैं कि हमें अगर कोई भी मॉड्यूल का लिंक मिलता है तो हम उसके जितने भी पॉइंट्स दिए गए हैं एक सीरीज में ना करके हम कभी कोई से पॉइंट को कर लेते हैं, कभी किसी पॉइंट को। तो हमें ध्यान रखना है कि हमें सारे पॉइंट्स एक सीरीज में लेकर चलना है, अपने प्रशिक्षण को हमें क्रम वाइज लेकर चलना है, जिससे कि हमारा प्रशिक्षण एक सीरीज में कंप्लीट हो सके।
अब फ्रेंड्स आते हैं नेक्स्ट बिंदु पर। नेक्स्ट बिंदु है हमारा कि हमें जो हमारे मॉड्यूल में प्रश्नोत्तरी या गतिविधि दी गई है, हमें उनमें मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने ज़रूरी होते हैं। कई बार हम क्या करते हैं कि हम जब हमारे सामने प्रश्नोत्तरी होती है, हम जल्दबाजी में क्वेश्चन पे किस कोई सी भी क्वेश्चन का आंसर लिख देते हैं और उसके बाद उस हम जल्दी जल्दी आगे बटन को दबाकर अगले क्वेश्चन पर पहुँच जाते हैं। तो हम जब नेक्स्ट क्वेश्चन पर पहुँचते हैं तो हम ये ध्यान नहीं देते कि उस क्वेश्चन का आंसर सही है या गलत। तो अगर हम इस तरह से करते हैं तो हमारे सिक्सटी परसेंट मार्क्स नहीं आ पाते या उससे भी कम रह जाते हैं। तो हमें क्या ध्यान रखना है कि अगर हमारे इस तरह की कोई प्रॉब्लम होती है या हमारे मार्क्स कम रह जाते हैं तो उसमें लास्ट में एक रिप्ले का बटन है। अगर हम रिप्ले पर जाकर हम दोबारा अपनी प्रश्नोत्तरी को कंप्लीट कर सकते हैं और उसे कंप्लीट करने के बाद हम फिर नेक्स्ट ऑप्शन पर पहुंचेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर इस तरह का आता है, आप प्रश्नोत्तरी को कई बार भी कर सकते हैं कि ऐसा नहीं है कि आप एक बार आपने जितने मार्क्स गेन कर लिए हैं आप उसे वो ही रहेंगे, आप उसे चेंज भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये आपको ध्यान रखना है कि मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स लाने अनिवार्य हैं, नहीं तो आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है फ्रेंड्स, जो मॉड्यूल हैं हमारे निष्ठा प्रशिक्षण के मॉड्यूल्स, उसमें जो बिंदु दिए गए हैं उसमें जितने भी लिटरेचर है उसके इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को हम नोट करते रहें। एक निष्ठा डायरी बना सकते हैं जिससे कि इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को आप नोट करते रहें। और अगर कोई कंटेंट आपको इतना इम्पोर्टेंट लग रहा है कि उसे नोट करने में भी आपको कोई प्रॉब्लम हो तो आप उसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, ये इसलिए मैं आपको बता रही हूँ क्योंकि जब हमारे ये अट्ठारह मॉड्यूल्स के कोर्स कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद एक पोस्ट टेस्ट होगा और वो पोस्ट टेस्ट जनवरी 2021 में होगा, क्योंकि 15 जनवरी को हमारे निष्ठा मॉड्यूल कंप्लीट हो रहे हैं। तो ये निष्ठा प्रशिक्षण के जब हमारी ये ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी फ्रेंड्स, तो उसके बाद एक ऑनलाइन एग्ज़ाम का आयोजन होगा और ये ऑनलाइन एग्ज़ाम जनवरी 2021 में प्रस्तावित है। और फ्रेंड्स, इस ऑनलाइन एग्ज़ाम का नाम होगा ऑनलाइन कॉम्पिटेंसी टेस्ट। तो इस टेस्ट में आपको 60 परसेंट मार्क्स लाने बिल्कुल ही ज़रूरी होंगे फ्रेंड्स। और अगर आप ये 60 परसेंट मार्क्स नहीं ला पाते हो तो आपका निष्ठा का प्रशिक्षण पूर्ण नहीं माना जाएगा और आपको इसका सर्टिफिकेट भी नहीं मिलेगा। तो फ्रेंड्स, ये ध्यान रखना है कि आपको ये ट्रेनिंग बहुत ही ध्यान से करनी है और मेरी आपको ये सलाह है कि आप सभी बिंदुओं को के जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उन्हें नोट करते रहें और निष्ठा की एक डायरी बना लें शॉर्ट शॉर्ट में, जिससे कि आपको लास्ट में पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, क्योंकि दीक्षा ऐप से ये मॉड्यूल जो मॉड्यूल हम कंप्लीट कर लेते हैं फिर वो हमें शो नहीं होते हैं। तो इसलिए अगर ये सारे मॉड्यूल शो नहीं होंगे तो हमें फिर वो उसके पॉइंट्स देखने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट पॉइंट। नेक्स्ट और लास्ट पॉइंट है इसमें कि जब हमारे अट्ठारह कोर्स मॉड्यूल कंप्लीट हो जाएंगे तो इनकी एंट्री आपकी ई सर्विस बुक में होगी और ई सर्विस बुक में जो एंट्री होगी, अब क्योंकि सभी ऑनलाइन हो चुके हैं तो इसमें हमारे अगर कोई हमारा कोर्स कंप्लीट नहीं होता है वो तो वो शो नहीं होगा, या आप कम समय में उसे कंप्लीट कर रहे हैं तो फ्रेंड्स वो शो होना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए आप ये अपने मॉड्यूल बहुत ही सावधानी से कंप्लीट करें जिससे कि आपकी ई सर्विस बुक में इसकी एंट्री हो जाए। और दीक्षा ऐप पर ई लर्निंग पासबुक भी बनी हुई है, उसमें जितने भी आपके मॉड्यूल्स हैं वो सभी शो होंगे और जो ट्रेनिंग आपने कंप्लीट नहीं की है तो वो शो नहीं हो पाएगी। तो फ्रेंड्स, ये मेरी सलाह है आप सभी के लिए कि आप अपनी निष्ठा प्रशिक्षण को बहुत ही ध्यान से पूरा करें और इसमें कोई भी जल्दबाजी ना करें, क्योंकि हमें तीन मॉड्यूल को कंप्लीट करने में पंद्रह दिन का समय मिलता है, तो वो काफ़ी है मेरे ख्याल से। तो फ्रेंड्स वो सफिशिएंट है कि जिसमें हम अपनी ट्रेनिंग बहुत ही आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। तो कोई भी जल्दबाजी की बात नहीं है, अपने ट्रेनिंग बहुत ही सावधानी से कंप्लीट कीजिए और इन बिंदुओं का ध्यान रखिए तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं कि आप बेसिक शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई खबरें और नवाचार, एक्टिविटीज़ और बेसिक शिक्षा विभाग के जितने भी स्कूल हैं उनसे जुड़ी और भी बहुत सारी जानकारियाँ आपको मिलती रहें, तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए। बाय बाय, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में।